हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके घर में भी लगा हुआ है एसी, आपने अभी अभी एसी लगवाया है, फ़ैन से एसी पर स्विच करा है, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि Ac Ka Bill लगभग कितना आता है। और आपके पास जौन सा भी एसी है, किसी भी कंपनी का हो, एक स्टार वाला या फाइव स्टार वाला, तो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो कि आपका Ac Ka Bill लगभग कितना आने वाला है। तो आइए जानते हैं। देखिए, डिपेंड करता है कि एसी आपके कितने वाट का है, वो कितनी पावर कंज्यूम करता है। एक स्टार चार स्टार से मतलब नहीं है। हाँ, ऐसा होता है कि जो एक स्टार वाला एसी होता है वो ज़्यादा पावर लेगा और जो फाइव स्टार वाला एसी होता है वो कम पावर लेगा। पर हमें एक छोटी सी कैलकुलेशन करनी है, इसके लिए आप अपना फ़ोन भी ले सकते हो। तो सिंपल मान लीजिए मेरा जो एसी है, अगर मैं कैलकुलेट करता हूँ तो मेरा जो एसी है पाँच हज़ार वाट का है और उसे मैं एक दिन में दस घंटे चलाता हूँ। तो बटे में अगर एक हज़ार करेंगे तो, तो मेरा जो एसी है वो पचास यूनिट बिल खाएगा एक दिन में। तो अगर आपके शहर में एवरेज मान लीजिए कि एक यूनिट आठ रुपये की पड़ती है, अब पचास यूनिट इंटू तीस यानी महीने में तीस दिन होते हैं, तो हम इसको करेंगे तो हमारा जो आंसर है वो ये आएगा। और इसको अगर हम मान लीजिए आठ रुपये यूनिट के हिसाब से गुणा करते हैं, आपके शहर में जितने भी यूनिट चल रही है उसे गुणा करिए। अगर आप अपने यूनिट के हिसाब से गुणा करते हैं तो हमारा आंसर ये आएगा। तो हमारा जो बिल है वो लगभग इतना आएगा एक महीने के अंदर। और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा मान लीजिए कि हमारे घर में अगर फ्रिज है, लाइट है, पंखा है, कूलर है या कोई छोटी मोटी चीज़ है, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा मान लीजिए, ऐसे आप अपना एसी का जो बिल है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। सिंपल फार्मूला ये है कि आप पहले अपना एसी का वाट रखिए, फिर गुणा करिए उतने घंटे से जितने आप घंटे से इसे चलाते हैं, फिर बटे में एक हज़ार करके कैलकुलेट कर सकते हैं और आपको पता लग जाएगा कि आपका जो बिल है कितना आएगा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।